बारह साल बाद रंगीला गर्ल ने की वापसी, जानिए उनकी कमबैक स्टोरी। हेलो फ्रेंड्स, मैं रौनक एक बार फिर स्वागत करती हूं आप सबका Media Darbar के एंटरटेनमेंट चैनल पर, जहां मैं आपके लिए लाती हूं बॉलीवुड और टेलीविजन की दुनिया से जुड़ी तमाम खबरें और गॉसिप्स। आज मैं आपको बताऊंगी बारह साल बाद एक्ट्रेस urmila matondkar की कमबैक स्टोरी, उनके पॉलिटिकल journy और उनके अचीवमेंट्स के बारे में। ये सब जानने के लिए मेरा ये वीडियो देखिए लास्ट तक। उन्नीस सौ अस्सी में फिल्म कलयुग से बाल कलाकार के रूप में फिल्मी दुनिया में कदम रखने वाली उर्मिला ने उन्नीस सौ इक्यानवे में आई फिल्म नरसिम्हा में एक यंग एक्ट्रेस के रूप में करियर की शुरुआत की थी। फिर उन्नीस सौ पंचानवे में रंगीला, उन्नीस सौ संतानवे में फिल्म जुदाई और उन्नीस सौ अंठानवे में सत्या जैसी फिल्मों में अपने दमदार अभिनय से लोगों का दिल जीता। लोकप्रियता का आलम देखिए कि इन तीनों ही फिल्मों को फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया। इसके बाद तो कामयाबी मानो इनके पीछे चलने लगी। उन्नीस सौ निन्यानवे में इनकी फिल्म कौन, दो हज़ार एक में आई प्यार तूने क्या किया, दो हज़ार तीन में भूत फिल्म और दो हज़ार चार में हिट हुई एक हसीना थी, इनकी शोहरत में चार चांद लगा दिए। urmila matondkar ने बॉलीवुड में बड़े-बड़े कलाकारों के साथ काम किया। उनका नाम श्रीदेवी, माधुरी दीक्षित, दिव्या भारती, अनिल कपूर, संजय दत्त जैसे बड़े कलाकारों के साथ लिया जाने लगा। उर्मिला की last film E M I दो हज़ार आठ में आई थी। उसके बाद वो लीड एक्ट्रेस के रूप में बड़े पर्दे पर नजर नहीं आई। एक बार फिर सिल्वर स्क्रीन पर अपनी अदाकारी और खूबसूरती का जलवा लिए नजर आने वाली हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि वो जल्दी एक बड़ी फिल्म को लेकर आने वाली हैं और एक मशहूर ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर भी वेब शो में भी नजर आ सकती हैं। हालांकि उर्मिला ने पॉलिटिक्स में भी किस्मत को आजमाया था। दो हज़ार उन्नीस में कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर कांग्रेस की तरफ से लोकसभा चुनाव लड़ी, लेकिन कामयाब नहीं हो पाई। फिर कांग्रेस पार्टी छोड़ शिवसेना में शामिल हो गई, लेकिन लगता है राजनीति उर्मिला को रास नहीं आई और वो एक बार फिर बॉलीवुड में वापसी कर रही हैं। कई मीडिया रिपोर्ट्स में भी उर्मिला के दो हज़ार बीस में ही वेब सीरीज के साथ वापसी की बात सामने आई, लेकिन तब कोरोना की वजह से काम बंद होने की खबर मिली। तो ये थी बात रंगीला गर्ल urmila matondkar की। इसी के साथ मैं रौनक आपसे लेती हूँ विदा। और आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा और उर्मिला के पॉलिटिक्स journy और उनके बॉलीवुड में एक्टिंग को लेकर आप क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। Bye and take care.